नमस्कार दोस्तों, sarkarijobgyan के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे railway TTE recruitment 2024 के बारे में। जी हां दोस्तों, रेलवे की तरफ से ट्रेवलिंग टिकट एग्जामिनर, टिकट कलेक्टर के पदों पर निकाली गई लेटेस्ट भर्तियों की अपडेट के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। इस वीडियो को लाइक जरूर देखिएगा। साथ ही में दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि यहां पर आपकी age लिमिट क्या रखी जाएगी, आपका एजुकेशनल Qualification क्या रखा जाएगा, कब से कब तक आप इस भर्ती के लिए अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं एंड आपको यहां पर पर मंथ पे स्केल कितना प्रोवाइड किया जाएगा। इन सभी टॉपिक के बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे। सो वीडियो को लाइक जरूर देखिएगा। साथ ही में दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटी के बटन को जरूर दबा लें ताकि इसी तरीके की लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की इंफॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिल सके। सो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप इस भर्ती के लिए इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं एंड इस भर्ती के लिए इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर मैं यहां पर बात करूं इंडियन रेलवेज रिक्रूटमेंट 2024 के ऑफिशियल नोटिफिकेशन के बारे में या फिर ओवरव्यू के बारे में, तो देखिए यहां पर आप चेक कर सकते हैं railway TTE recruitment 2024 के लिए पूरा का पूरा ओवरव्यू आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपका रिक्रूटमेंट बॉडी जो रहेगा ये रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड आरआरबी रहेगा। आरआरबी की तरफ से आपके इन वैकेंसीज को ऑर्गेनाइज करवाया जाएगा। एंड पोस्ट नेम के बारे में बात करें तो ट्रेवलिंग टिकट एग्जामिनर टीटीई और टिकट कलेक्टर टीसी के पद पर आपको ये वैकेंसीज देखने को मिल जाएंगे। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज के बारे में बात करें तो 11,500 प्लस एक्सपेक्टेड वैकेंसीज आपको यहां पर देखने को मिलेंगी। सो काफी अच्छा खासा नंबर ऑफ वैकेंसीज आपको यहां पर देखने को मिलेगा। साथ ही में एप्लीकेशन मोड आपका ऑनलाइन रहेगा, आप इस भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। एंड फ्रेंड, बात कर लें सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, तो देखिए सबसे पहले आपका computer based written exam conduct करवाया जाएगा जो कि आपका सीबीटी रहेगा। इसके बाद में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्जामिनेशन आपका यहां पर कंडक्ट करवाया जाएगा। फाइनली आपको यहां पर मेरिट लिस्ट देखने को मिल जाएगा। सो ये आपके कुछ स्टेप रहेंगे जिनके आधार पर आपको फाइनल सिलेक्शन यहां पर मिलने वाला है। बात करते हैं दोस्तों age लिमिट के बारे में, तो देखिए मिनिमम 18 साल आपकी एज यहां पर रखी जाएगी और मैक्सिमम 30 साल तक के कैंडिडेट यहां पर आवेदन कर सकते हैं। साथ ही में गवर्नमेंट रूल्स के अनुसार आपको एज रिलैक्सेशन भी प्रोवाइड किया जाएगा। एजुकेशनल Qualifications के बारे में बात करें तो 10वीं 12वीं पास कैंडिडेट इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। साथ ही में जो कैंडिडेट यहां पर डिप्लोमा किए हुए हैं वो कैंडिडेट भी इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। जॉब लोकेशन आपकी ऑल ओवर इंडिया रहेगी। ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं। पूरे भारत से महिला और पुरुष, male and female both candidate इस भर्ती के लिए आवेदन कर पाएंगे। पे स्केल के बारे में बात करें तो 5200 से 20,200 रुपए आपको सैलरी दी जाएगी। साथ ही में काफी अच्छा खासा ग्रेड पे आपको यहां पर मिलने वाला है। एप्लीकेशन फीस के बारे में बात करें तो देखिए फॉर जनरल कैंडिडेट के लिए पांच सौ रुपए एप्लीकेशन फीस रहने वाली है। और अगर आप एससी एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं या फिर एक्स सर्विसमैन कैटेगरी के कैंडिडेट हैं, डिसेबिलिटी कैंडिडेट, वुमेन और ट्रांसजेंडर कैंडिडेट के लिए यहां पर दो सौ पचास रुपए एप्लीकेशन फीस रहने वाली है।
ऑफिशियल वेबसाइट आपकी Indian railways dot G O V dot in रहेगी, जिस पर जाकर के आप इस भर्ती से संबंधित सारी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। बात करते हैं दोस्तों यहां पर रेलवे रिक्रूटमेंट के लिए जो आपके एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज रहेंगी इनके बारे में। तो देखिए यहां पर मिनिमम जो age limit आपकी रखी गई है 18 से 30 साल रखी गई है, जो कि 1 जुलाई 2024 तक आपकी एज को यहां पर काउंट किया जाएगा। दसवीं बारहवीं पास और डिप्लोमा पास कैंडिडेट इस भर्ती के लिए अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। एंड इसी के साथ में एप्लीकेशन फीस के बारे में बात करें तो जनरल एंड ओबीसी कैंडिडेट को पांच सौ रुपए, S C S T EWS and PWD candidate को दो सौ पचास रुपए एप्लीकेशन फीस जमा करवाने की जरूरत होगी। साथ ही में दोस्तों यहां पर बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो देखिए सबसे पहले आपका सीबीटी रहेगा, कंप्यूटर बेस्ड रिटन एग्जाम आपका कंडक्ट करवाया जाएगा। इसके बाद में आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन और मेडिकल एग्जामिनेशन आपको यहां पर देखने को मिल जाएगा। बात करते हैं दोस्तों एग्जाम पैटर्न के बारे में। तो देखिए आपका जो एग्जाम पैटर्न रहेगा इसमें जनरल अवेयरनेस से 40 क्वेश्चन 40 नंबर के पूछे जाएंगे, मैथमेटिक्स से 30 क्वेश्चन 30 नंबर के पूछे जाएंगे। साथ ही में दोस्तों जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग से भी आपको 30 क्वेश्चन 30 नंबर के देखने को मिल जाएंगे। टोटल 100 क्वेश्चन रहेंगे, 100 नंबर का आपका पेपर रहेगा और 90 मिनट का आपको यहां पर टाइम दिया जाएगा पेपर सॉल्व करने के लिए। बात करते हैं दोस्तों how to apply के बारे में कि किस तरीके से आप इस भर्ती के लिए अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों यहां पर आपको कुछ स्टेप्स प्रोवाइड किए गए हैं, आप इन स्टेप्स को फॉलो करके इजीली अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म घर बैठ करके अपने मोबाइल के माध्यम से सबमिट कर सकते हैं। अगर आपको अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने में किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में नेक्स्ट वीडियो के लिए कमेंट्स कर सकते हैं। दोस्तों आपके कमेंट्स के आधार पर आपके लिए जल्दी से एक नई वीडियो लेकर के आ जाऊंगा, जिसमें आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म घर बैठ करके अपने मोबाइल के माध्यम से सबमिट कर सकते हैं। एंड इसी के साथ में दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पर Official Link के बारे में या फिर जो इंपॉर्टेंट लिंक के बारे में। तो देखिए अप्लाई ऑनलाइन का लिंक एंड Official Notification का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जहां से आप इस भर्ती के लिए इसका Official Notification डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही में इस भर्ती के लिए अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स नीचे कमेंट बॉक्स में आपको जो है जोन वाइज एप्लीकेशन लिंक मिल जाएंगे, जाकर के दोस्तों जो है इस भर्ती की पूरी की पूरी अपडेट चेक कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी। वीडियो कैसी लगी है नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटी के बटन को जरूर दबा लें ताकि इसी तरीके की लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की इंफॉर्मेशन आपको सबसे पहले मिल सके। सो चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय, जय हिंद दोस्तों।